नमस्कार दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं हमारे बेस्ट LIC plan के चैनल पर। और दोस्तों आज हम आपको बताने जा रहे हैं दो एलआईसी के ऐसे प्लान के बारे में जो एलआईसी के बेस्ट एलआईसी के प्लान है, जो कि पहला जो प्लान है हमारा जो जीवन लाभ है और दूसरा जो अभी भी लॉन्च हुआ है dhan rekha plan, जो कि तेरह दिसंबर को लॉन्च हुआ है। तो चलिए इनके बारे में जानते हैं कौन सा दोनों में से बेस्ट प्लान है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसे ही वीडियोस आपको मिलती रहे। सबसे पहले दोस्तों हमने जो है dhan rekha का एग्जाम्पल लिया है, जिसमें पहले हमने आपको बताया था कि लिमिटेड प्रीमियम प्लान बताया था। इस इस वाले में हम आपको सिंगल प्रीमियम प्लान के बारे में बताने जा रहे हैं। तो अगर आपने पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो आपको ऊपर आई बटन में और नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वीडियो को, आप वहां पे जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले जो ये प्लान है दोस्तों, ये हमने रवि के लिए लिया है जिनकी एज तीस साल है और सम अश्योर्ड दोस्तों इसमें दस लाख लिया गया है और इसका जो हमने टर्म रखा है वो बीस साल रखा हुआ है, जिसमें कि आपने दस साल ही पैसे पे करने हैं और दस साल पैसे नहीं पे करने हैं। तो चलिए सबसे पहले दोस्तों अगर हम इसके प्रीमियम की बात करेंगे तो जो हमने फर्स्ट ईयर में प्रीमियम देना है सिंगल प्रीमियम, वो सात लाख छियासठ हज़ार होगा, जो कि एक सा, एक ही बार हमने पे करना है। और उसके बाद दोस्तों आपको हर जैसी आपकी चालीस साल उम्र होती है तो उस वक्त रवि को डेढ़ लाख रुपए दे दिए जाते हैं, जो कि एक मनी बैक था फिफ्टीन परसेंट का। और पैंतालीसवें वर्ष दोस्तों फिर से उनको मनी बैक दिया जाता है, जो कि डेढ़ लाख रुपए का होता है। और दोस्तों अब बात अगर हम इस पूरे प्लान के कवर की बात करें, जब रवि की फिफ्टी एज हो जाती है उस बीच में उसको कितना कवर मिलता है, तो दोस्तों उसमें इनको साढ़े बारह लाख से लेके बीस लाख रुपए तक का कवर इसमें इनको मिलता है। और दोस्तों अगर इसमें हम मैच्योरिटी की बात करें तो मैच्योरिटी में आपको सतारह लाख रुपए फिर से दिए जाते हैं। और दोस्तों जैसा कि हमने पहले जाना था कि इस प्लान की खासियत क्या थी कि ये गारंटेड रहता है, इसमें आपको पहले ही बता दिया जाता है कि कितना इसमें आपको रिटर्न्स मिलता है। दोस्तों इस वीडियो को मैं ज़्यादा लंबी ना करते हुए आप इसका जो हमारा पहले बनाई गई वीडियो है उसको देख सकते हैं dhan rekha plan की। जीवन लाभ हमने जो सेम तीस साल की एज के लिए जो रवि हैं उनके लिए लिया हुआ है। और इसका जो प्लान है वो दोस्तों इक्कीस साल का है, क्योंकि जीवन लाभ में बीस साल का कोई प्लान नहीं होता है, इक्कीस साल का होता है, इसलिए हमने इक्कीस साल का लिया हुआ है। और इसकी भी जो सम अश्योर्ड है वो दोस्तों दस लाख रखा गया है। तो इसमें दोस्तों आपको जो फर्स्ट ईयर का प्रीमियम आता है वो अस्सी हज़ार चार सौ छत्तीस रुपये आता है। और अगर हम दूसरे ईयर से पैंतालीस वर्ष तक जो हमने पे करना है आगे पंद्रह साल के लिए, वो दोस्तों आपका अठहत्तर हज़ार छः सौ रहता है। और अगर दोस्तों अब हम इसकी मैच्योरिटी की बात करें, जो कि हमने पाँच छः साल पैसे नहीं देने, उसके बाद जब इक्कीसवें साल हमें मैच्योरिटी मिलती है, उसमें दोस्तों आपको बीस लाख छत्तीस हज़ार रुपया फिर से मिलता है। और ये दोस्तों एक लमसम अमाउंट होती है, हो सकता है ये ज़्यादा भी हो सकता है और हो सकता है इससे थोड़ा कम भी मिले, बट इतने बीस लाख तक आपको इसमें मिल जाता है लमसम। और अगर हम इसके कवर की बात करें तो दोस्तों इसमें आपको दस लाख, साढ़े दस लाख से लेके बीस लाख तक का कवर इसमें भी आपको मिलता है, जो कि dhan rekha plan में भी आपको मिल रहा था। तो इसमें भी दोस्तों आपको लोन और सरेंडर, अगर आप सरेंडर कराना चाहते हैं, और सेटलमेंट ऑप्शन दोनों ही प्लान में आपको मिलती है। उसमें भी आपको पाँच, दस, पंद्रह साल के लिए सेटलमेंट ऑप्शन मिलती है और इसमें भी जो आपकी मैच्योरिटी है उसको दस या पंद्रह, पाँच या दस या पंद्रह साल के लिए आप इसको सेटलमेंट कर सकते हैं। बाकी आगे बात करें हम इसके डिफरेंस की, तो दोस्तों यहाँ पे हमने आपके एक डिफरेंस क्रिएट किया है ताकि आप इसको अच्छे से समझ लें, ताकि इस कि कौन सा बेहतर है या कौन सा नहीं है या दोनों ही बराबर है। तो, तो दोस्तों जैसे हमने लेफ़्ट साइड में dhan rekha plan लिया है और अगर हम राइट साइड में देखें तो जीवन लाभ है। तो दोस्तों जैसे हमने भी जो एग्जांपल देखा लास्ट dhan rekha का इसी वीडियो में, उसमें जो हमने टोटल प्रीमियम पे किया था तो वो दोस्तों हमारा सात लाख छियासठ हज़ार था। और अगर हम टोटल रिटर्न की बात करें तो दोस्तों वो उन्नीस लाख पचास हज़ार होता है। वैसे ही इसमें अगर हम जीवन लाभ में देखें, जो हमारा टोटल प्रीमियम हमने पे किया है सोलह सालों में, वो दोस्तों तिरासी हज़ार सॉरी आठ लाख चौंतीस हज़ार है। और अगर हम रिटर्न की बात करें तो दोस्तों इसमें आपको अच्छा रिटर्न मिल जाता है बीस लाख चौबीस हज़ार के राउंड। मतलब अगर हम रिटर्न के बेसिस पे देखें तो इसमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। हाँ, लेकिन अगर आप आ, अगर लिमिटेड प्रीमियम लेते हैं तो dhan rekha के प्लान में थोड़ा सा डिफरेंस आ सकता है। अब दोस्तों अगर बात करें हम इसमें बोनस की, तो इसमें जो dhan rekha plan है इसमें आपको गारंटेड बोनस मिलता है। इसमें आपको आज ही बता दिया जाता है कि आपको कितना बोनस मिलेगा और इसमें कोई भी हेराफेरी नहीं होती। आज जो आपको बता दिया जाएगा वही आप आपको मिलेगा। और अगर हम बात करें जीवन लाभ की, तो दोस्तों इसमें जो हमें बोनस मिलता है और फाइनल एडिशन बोनस, ये दोनों ही दोस्तों आपका थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है at the time of maturity. जब आपकी मैच्योरिटी मिलती है तो हो सकता है इसमें थोड़ा सा उन्नीस बीस का फ़र्क आ सकता है, लेकिन अगर हम dhan rekha की बात करें तो इसमें आपको गारंटेड ही मिलता है।
और अब बात कर लें दोस्तों मनी बैक प्लान, जो dhan rekha है वो एक मनी बैक भी प्लान है। और अगर हम जीवन लाभ की बात करें तो दोस्तों इसमें कोई भी आपको मनी बैक नहीं मिलता, इसमें आपको सर्वाइवल बेनिफिट मिलता है जो कि लास्ट में मैच्योरिटी होती है। अब दोस्तों dhan rekha में जो हमारे पास दो ऑप्शन अवेलेबल रहते हैं, जिसमें आप सिंगल प्रीमियम भी चूज़ कर सकते हैं और लिमिटेड प्रीमियम भी चूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर बात करें हम जीवन लाभ की तो दोस्तों इसमें सिर्फ और सिर्फ लिमिटेड प्रीमियम ऑप्शन ही में हमें मिलता है। अगर दोस्तों dhan rekha की बात करूं तो मैं इसमें ये अच्छी बात दी गई है क्योंकि अगर सिंगल प्रीमियम होता है तो हमें दोस्तों रेगुलर से हमें कम पे करना पड़ता है। हम अगर इकट्ठा पे करते हैं तो हमें कम पे करना पड़ता है। इससे क्या होता है, हमारी जो रिटर्न्स है वो बढ़ जाती है और जो हमारा प्रीमियम पेड है वो कम हो जाता है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप सिंगल प्रीमियम वाला ही चूज़ करें। अगर बात करें इन दोनों के रिटर्न्स की तो वो दोस्तों दोनों ही टैक्स फ्री होती है। जीवन लाभ और dhan rekha दोनों ही टैक्स फ्री होती हैं, तो आप दोनों में से कोई भी चूज़ कर सकते हैं। बाकी अगर आप दोस्तों सिंगल लेना चाहते हैं, सिंगल प्रीमियम, अगर आपके पास इकट्ठा पैसा है तो मैं सजेस्ट करूंगा आप dhan rekha plan के साथ जाइए। हाँ, लेकिन अगर आप आ, के पास रेगुलर प्रीमियम पे करना है, आपके पास इकट्ठा पैसा नहीं है, तो आप दोस्तों जीव, जीवन लाभ के साथ भी जा सकते हैं। ये दोस्तों कुछ मेन पॉइंट्स थे जो dhan rekha और जीवन लाभ के थे, जो कि मेरे को लगा कि आपको बताना चाहिए, आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। इससे आपको जो है प्लान चूज़ करने में आसानी होगी। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तों हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें या डिसलाइक करें, और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी ही वीडियोस आपको मिलती रहे। दोस्तों हम हर सैटरडे को एक नया प्लान लेके आते हैं आपके लिए, नया कॉम्बिनेशन प्लान हो सकता है वो, तो इसके लिए आप हमें सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि ऐसे ही वीडियोस आपको हमेशा मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।